शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak एक के बाद एक फरमान जारी कर रहे हैं और राजभवन से इनका टकराव खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। KK Pathak ने सबसे पहले 28 फरवरी को जो बैठक का आयोजन किया था, उस बैठक में तमाम कुलपति, रजिस्ट्रार लोगों को बुलाया था, लेकिन राजभवन की तरफ से यानी कि राज्यपाल की तरफ से कुलपतियों को यह आदेश नहीं दिया गया, ये निर्देश नहीं दिया गया कि आप लोग KK Pathak के द्वारा जो बैठक आयोजित किया गया उस बैठक में जाएं। नतीजन 28 फरवरी की बैठक में कोई भी रजिस्ट्रार, कोई भी कुलपति शामिल नहीं हुआ। उसके बाद KK Pathak ने जितने एब्सेंट लोग थे, जितने लोग बैठक में उपस्थित नहीं थे, उनके खिलाफ एक आदेश जारी किया, उन लोगों की तत्काल वेतन पर रोक लगा दी गई। जिसके बाद KK Pathak के इस फरमान के बाद राजभवन का गुस्सा देखने को मिला और नतीजन KK Pathak को फिर से उनकी जो सैलरी रोकी गई थी उस सैलरी को फिर से इशू कराने का आदेश निकालना पड़ा। लेकिन एक बार फिर से KK Pathak राजभवन से टकराए हैं और KK Pathak अपने जिद पर हैं। जब तक वो कुलपतियों की बैठक ना बुला लें, जब तक तमाम कुलपति उनकी बैठक में शामिल ना हो, तब तक वो लगातार एक के बाद एक फरमान जारी करते रहेंगे। 28 फरवरी के बाद फिर से KK Pathak ने फरमान जारी किया और 9 फरवरी को यानी कि आज तमाम कुलपतियों को बैठक में बुलाया गया था, लेकिन आज भी कुलपति बैठक में शामिल नहीं हुए क्योंकि राजभवन की तरफ से उन्हें ये निर्देश दिया गया कि आप लोग शिक्षा विभाग की तरफ से जो बैठक आयोजन किया गया उस बैठक में शामिल नहीं होंगे। और नतीजा यही निकल कर आया कि कोई भी कुलपति बैठक में शामिल नहीं हुआ। और अब KK Pathak ने 15 मार्च का आदेश निकाला है। समझिए आप कि पहले 28 फरवरी का आदेश, फिर 9 मार्च का आदेश और अब 15 मार्च का आदेश निकाला गया है और तमाम कुलपतियों को बैठक में शामिल होने के लिए कहा गया है। KK Pathak ये चाहते हैं कि कम से कम एक बार शिक्षा विभाग की तरफ से जो बैठक आयोजन किया गया है, यानी कि जो भी बैठक शिक्षा विभाग की तरफ से आयोजित की जाए उस बैठक में तमाम कुलपति शामिल हो। लेकिन राजभवन ऐसा चाहता है कि यूनिवर्सिटी के किसी भी मामले में शिक्षा विभाग अपनी दखलंदाजी ना दे, क्योंकि शिक्षा विभाग के अंतर्गत ये तमाम यूनिवर्सिटीज नहीं आते हैं, ये राजभवन के अंतर्गत आते हैं और इससे संबंधित हर फैसले लेने का निर्णय केवल राज्यपाल यानी कि मौजूदा समय में जो बिहार के राज्यपाल है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर को है। लेकिन अर्लेकर की बात KK Pathak मान नहीं रहे हैं और KK Pathak अपने मनमर्जी के मालिक हैं और एक के बाद एक अपना फरमान जारी कर रहे हैं। उन सब के बीच जब KK Pathak ने एक बार फिर से फरमान जारी किया है, वो फरमान 15 मार्च का है, यानी कि 15 मार्च को तमाम कुलपतियों को शिक्षा विभाग की तरफ से जो बैठक आयोजित किया गया है उस बैठक में शामिल होना है और अगर नहीं होते हैं तो KK Pathak फिर से एक बड़ा एक्शन लेंगे।
इस बात का ऐलान KK Pathak ने पहले ही कर दिया। हालांकि राजभवन भी चुप नहीं है, राजभवन की तरफ से लगातार ये स्पष्ट किया गया है और सरकार को ये बताया गया है कि शिक्षा विभाग यूनिवर्सिटी से संबंधित किसी भी मामले में हस्तक्षेप ना करे। लेकिन KK Pathak किसी की ना मानते हुए अपनी मनमानी चला रहे हैं और KK Pathak एक के बाद एक फरमान जारी कर रहे हैं। देखना दिलचस्प है क्योंकि ये टकराव लगातार कई महीनों से होता आ रहा है और KK Pathak यूनिवर्सिटी के मामलों में लगातार हस्तक्षेप भी करते नजर आए। देखना दिलचस्प है कि आखिर ये टकराव कहाँ जाकर खत्म होता है। तमाम खबरों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे। देखते रहिएगा First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.